ले लेंगे। और इसी बीच में हमारे बीच पधारे हुए हैं हमारे संत अखिलेंद्र साहब, बहुत दूर से, 150 किलोमीटर दूर से गुरुदेव जी की निर्वाण तिथि पर और ध्यान से समापन पर यहाँ पर सम्मिलित हो जाएं उस भाव से। और कल साहेब जी का कार्यक्रम वहाँ से है तो वो लेने भी आए हैं, तो दोनों काम एक साथ साथ गया, एक निशाना में, एक तीर में दो निशाना। तो हमारे Anil saheb जी पुराना नाम है और अखिलेंद्र साहेब गुरुदेव जी का दिया हुआ नाम है। तो मैं आपसे भी निवेदन करता हूँ कि संक्षेप में आप अपने विचारों से इस संदर्भ में रखने की कृपा करें।
पूज्यवर साहेब जी, अर्चनीय वंदनीय संत समाज, धर्म प्रेमी सज्जनों, श्रद्धा मूर्ति माताओं, प्यारे बच्चों, ध्यान शिविर का अनुभव तो यहाँ ध्यान किए उनसे सुनना चाहिए, लेकिन साहेब जी का आदेश है इसलिए कुछ कहने का प्रयास करूं। यहाँ बैठे में से काफ़ी लोग आश्रम pryagraj, उत्तर प्रदेश, ALLAHABAD गए होंगे, जो पूज्य और गुरुदेव जी की कर्म भूमि है। आप इमेजिन करिए, वहाँ जाने के बाद एक अनजान व्यक्ति आश्रम में प्रवेश करता है, आश्रम में प्रवेश करता है, आश्रम के बारे में कुछ भी नहीं जानता है। एक संत से मिला, पूछते हैं यह क्या है, आश्रम है, यहाँ क्या होता है। एक एक प्रश्न करता चला जाता है। यहाँ रहते हैं, साधना करते हैं, क्या आप मुझे आश्रम दिखा पाएंगे? वो कहते हैं हाँ मैं दिखा देता हूँ आश्रम। वो व्यक्ति जैसे ही प्रवेश करता है, आप देखे होंगे, जैसे ही आप ए ब्लॉक में प्रवेश करेंगे तो राइट साइड में जाएंगे तो एक छोटा सत्संग हॉल है, वो दिखाता है सत्संग हॉल है। उसके पीछे जाता है ऑपरेटिंग रूम है, उसके फिर आगे बढ़ता है तो एक बड़ा सा विशाल सत्संग हॉल है जो लगभग लगभग एक एकड़ में है, लगभग 35 से 40 हज़ार स्क्वायर फीट में बना है। उसके पीछे पूरा टॉयलेट बाथरूम, लेकिन बीच में ये पूछ पड़ता है वो अनजान व्यक्ति, ये तो आप सारा चीज़ मुझे बता रहे हैं, लेकिन ये जो बीच में नया हाल दिख रहा है, जो चमक सा रहा है और फॉल सीलिंग लगा है, ये क्या है? मैं बताता हूँ। वो कहता है मैं बताता हूँ। फिर पूछ पड़ता है, नहीं बताते, यहाँ काकड़, यहाँ, यहाँ क्या होता है, ये क्या करते हैं? संत बोलते हैं वहाँ कुछ नहीं करते हैं, वहाँ कुछ नहीं करते हैं। फिर आगे जाते हैं, समाधि दिखाते हैं गुरुदेव जी का, गुरुदेव जी का जो निवास था उसको दिखाते हैं। फिर पूछ पड़ते हैं वहाँ क्या करते हैं संत। वो व्यक्ति फिर से पूछते हैं वहाँ क्या करते हैं। संत पुनः कहते हैं वहाँ कुछ भी नहीं करते हैं। फिर आगे जाते हैं, किचन दिखाते हैं, पूरा स्टोर दिखाते हैं, पूरा ऑफिस एरिया सब कुछ दिखाने के बाद उस संत उस व्यक्ति को उस हाल की ओर ले चलते हैं। ये कहते हैं ये हाल है। फिर पूछते हैं वो भक्त यहाँ क्या करते हैं। संत पुनः कहते हैं यहाँ कुछ नहीं करते हैं, यहाँ कुछ नहीं करते हैं। जो हम सब कुछ करते हैं ना, वो अंतिम स्टेप है कुछ नहीं करने की स्थिति में पहुंचना। जो कुछ भी हम करते हैं, ध्यान करते हैं, वो ध्यान नहीं है। क्षमा चाहता हूं मैं, ध्यान करते हैं वो ध्यान नहीं है, ध्यान के अंतिम स्टेप में पहुंचने की पद्धति है। श्वास पर ध्यान लगा रहे हैं वो ध्यान नहीं है, पद्धति है वो। आप नाद पर, बिंद पर, चित्र पर, गुरु के स्मरणों में और कहीं भी आप ध्यान कर रहे हैं वो ध्यान नहीं है। ये तो सिर्फ एक सीढ़ी है टॉप लेवल में पहुंचने का। अंतिम तो है कुछ ना करना। ये बहुत ऊंची स्थिति है, बोलने में बहुत समय नहीं लगता है, दो मिनट, लेकिन इसमें पहुंचने में अस्सी साल कम पड़ जाता है। और कोई विरला होता है जो पहुंचते हैं, कोई महान मेधावी होते हैं जो बहुत जल्दी उन पद चिन्हों को पार कर जाते हैं। कुछ ना करना ध्यान है। आप कुछ भी चिंतन कर रहे हैं वो ध्यान नहीं है। आप मन को एकाग्र कर रहे हैं वो ध्यान नहीं है। गुरुदेव जी ने वही किया और आज हम सब उनके पद कमलों पर चलने का प्रयास करते हैं। जितने हम सब बैठे हैं सब लोग उनके बताए रास्तों पर चलने का प्रयास करते हैं। और आप सब यहाँ आते हैं, आप बहुत बड़े सौभाग्यशाली हैं, बहुत बड़े सौभाग्यशाली हैं जो KABIR विचारों से रूबरू होना चाहते हैं, KABIR विचारों को जानना चाहते हैं। नहीं तो आज आपके पूरे गांव में, आप इसी करही भदर में देख लीजिएगा, पूरे करही भदर में एक गांव आप कोई दो चार घर बच गया होगा सौभाग्यशाली है जिस घर में देवी देवता हवन तर्पण ना हो, जिस घर के बच्चे अंडा मांस मछली गुटखा शराब ना खाता पीता हो, कोई बिरला घर बचा है। पूजा तो रोज हो रही है, जड़ चीजों की पूजा सिखाया जा रहा है। इसी परिवार, इसी समाज में अभी बैठे लोगों में ध्यान तो आप करते हैं, लेकिन माता पिता की पूजा नहीं जानते हैं। घर के बच्चों को माँ बाप की पूजा नहीं सिखाते हैं। अभी कुकरेल में चल रहा है प्रदीप मिश्रा का, छत्तीसगढ़ को लूटते हैं वो, सीधा खड़े शब्दों में क्षमा चाहता हूं मैं। आपके सीहोर में चले जाइए, कोई कार्यक्रम नहीं होता है उनका।
कोई कार्यक्रम नहीं चलता सीहोर क्षेत्र में। छत्तीसगढ़ में अभी दो महीना के अंदर चार बार कार्यक्रम हो चुका। बालोद में हुआ, भिलाई में हुआ, रायपुर में हुआ, ये कुकरेल धमतरी में हो रहा है। पूरा आप महापुराण खोल करके देख लीजिए, उसमें कोई टोटका नहीं है। और उनका एक पूरा ग्रंथ बन गया है टोटका का पूरा, और इसमें करने वाले अधिकतम लोग हैं। भोले में पानी चढ़ाएंगे, वो भोले में पानी चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। अपने माता पिता की सेवा करिए, अपने पति की सेवा करिए, अपने बच्चों की सेवा करिए, समाज की सेवा करिए। इससे बड़े भोले और कौन हो सकते हैं। आप KABIR विचारों से रूबरू हो, ये कर्मकांड और पाखंड में फंस करके, उलझ करके अपने ज़िंदगी को बेशकीमती लम्हा मिला है। आज ज़िंदगी को हंस करके जी सकते हैं हम। आज हम अपने जीवन को बेहतरीन बना सकते हैं। कल वक्त नहीं रहेगा हमारे पास में। आज हमारे चेहरे पे मुस्कान हो सकता है, मन में हम एकदम आनंद से जी सकते हैं। बाकी तो पता नहीं कब किस वक्त क्या हो जाए। इसलिए आप लोग सौभाग्यशाली हैं जो KABIR विचारों से रूबरू होना चाहते हैं। और आप सभी को धन्यवाद है जो ऐसे विचारों से रूबरू होते रहे। पूज्य श्री उबार साहेब जी यहाँ व्यवस्था देखते थे, उनके रहे, उनके जाने के बाद इस आश्रम में बहुत कुछ विकास हुआ। और वो विकास का कारण आप सब लोग हैं। लेकिन अभी वर्तमान में यहाँ व्यवस्था देख रहे हैं पूज्य श्री सुशांत साहब जी, पूज्य श्री देवेंद्र साहब जी, उनकी इंजीनियरिंग, उनका मेहनत, बहुत मेहनत किए हैं। तब आज इस आश्रम का एरिया देखिए, उन लोगों की मेहनत से श्री दिनेंद्र साहब जी और पूज्य साहब जी के सानिध्य में जो ध्यान शिविर होता है, हर साल वो इतना समय देते हैं। आप सबका मेहनत, आप सबका सहयोग है। एक छोटा सा आश्रम था, आज विशाल रूप आयाम ले ले चु-, ले चुका है। आप सबके सहयोग है, आप सब आते रहे जितना बन सकता है। सबसे बड़ा अगर देने लायक कोई चीज़ है, कोई है कुछ, तो समय का दान, समय दान करिए आप। सबके पास हस्ती नहीं कि धन दे सके, लेकिन समय आप दे सकते हैं। और धन आप सब बिना ज़्यादा प्रेशर डाले, बिना कुछ कहे आप सहयोग करते हैं, तब यह आश्रम इतना विकास हुआ है। आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद है। और पूज्य और साहेब जी को आभार है जो कि मुझे समय दिए। आप साहेब जी, साहेब बंदगी, साहेब बंदगी।
गुरुदेव जी का संस्मरण सुनाते जाएं तो अभी स्मृति साहब कह रहे थे ना कि संक्षेप में कैसे कहें, संक्षेप में कैसे कहें, उनकी स्मृतियाँ ही इतनी हैं, लेकिन समय की नज़ाकत है, समय के अनुसार चलना पड़ता है। और चलते चलते हमारे यायावर संत और संतों के पत्रकार हमारे आदरणीय संत यतीन्द्र साहब जी से निवेदन करता हूँ। इस आश्रम से बहुत बचपने से जुड़े हुए, इनके दादाजी यहाँ के कभी महंत हुआ करते थे और बगल गांव के हमारे सांकरा, वहाँ के आप पैदाइशी है, जन्मभूमि है। तो जन्मभूमि एक कर्म भूमि यहाँ है, वहाँ जन्म जरूर हुआ लेकिन यहाँ आकर के सब सेवा करते थे। श्री योगेंद्र साहेब जी, श्री जितेंद्र साहेब जी, उनका पूरा परिवार और, अ, यहाँ आकर के सेवा देते हैं। अभी भी वहाँ से कोई सेवा होती है तो गाड़ा में जोर करके गोबर भी लेके आते हैं। देखो चेतन जी आ रहे हैं, कह दो कि वहाँ भंडारा है तो गाड़ा में भर के लिपने के लिए गोबर मिट्टी सब भर के लाते हैं। छेना होगा तो छेना भी लेके आते हैं। और यतीन्द्र साहब जी के, अ, पूज्य श्री चाचा श्री हैं, तेज जरूर बोलते हैं लेकिन दिल के साफ हैं। तो ऐसे KABIR साहब जैसे तेज बोलते थे लेकिन दिल के साफ थे। मैं श्री यतीन्द्र साहब से बहुत चंद मिनटों के लिए उनको आमंत्रित करता हूँ। साहेब बंदगी साहेब। हाँ वहीं बैठ लीजिए, बैठ लीजिए, लेकिन थोड़ा फुर्ती में।
बोलिए सदगुरु अभिलाष साहेब की जय। मुद मंगलमय संत समाज, साध्वी बहनों, श्रद्धा मूर्ति देवियों और देवताओं, ध्यान शिविर में आप सब भाग ले रहे थे, काफ़ी कुछ आपने सीखा है। मैं भी यहीं के लिए आ रहा था, बिहार में था, लेकिन आते आते एक प्रोग्राम बन गया। यहीं बाजू में एक कोसमर्रा है, वहाँ आठ दिनों का कार्यक्रम बना, तो फिर चाहते हुए भी नहीं आ सका, वरना आमतौर पर मैं ध्यान शिविर में यहाँ रहा करता हूँ। सदगुरु अभिलाष साहेब की आज बारहवीं पुण्यतिथि भी हम मना रहे हैं ध्यान शिविर के साथ, और दोनों एक ही चीज़ के अलग-अलग नाम हैं। सदगुरु अभिलाष साहेब को आपने देखा है, उनको बोलते देखा है, उनको खाते देखा है, उनसे आपने बात किया है, उनकी सेवा की है, वो घर में आए हैं और हर तरीके से देखा है उन्हें। आप सोचिए, वो एक साधारण सा आदमी उन्नीस सौ तिरालीस, माफ़ करिए तैंतीस के साल में पैदा हुए थे, बचपने में रहे हैं और बालक रूप में एक जिम्मेदारी आई थी घर में, नौ दस साल की उम्र में घर संभाल रहे थे। वो भी आप जैसे ही इंसान थे, बावजूद इसके इस मुकाम पर कैसे पहुँचे होंगे कि लोग उन्हें जीवित KABIR कहने लगे। वो दिन भर ध्यान भी नहीं करते थे, दिन भर लिखते भी नहीं थे, दिन भर पढ़ते भी नहीं थे, दिन भर बात भी नहीं करते थे, लेकिन दिन भर क्या करते थे, ये बड़ी बात है उनकी खूबी। वो आखिर दिन भर करते क्या रहते थे, सोते जागते उठते बैठते। वो दिन भर जब भी कुछ कर रहे होते थे तो कुछ भी नहीं कर रहे होते थे। इस बात को थोड़ा समझने की कोशिश करें। यही इस ध्यान शिविर का और ज़िंदगी का सार है उन्होंने काफ़ी पढ़ाई की है, बहुत पढ़ाई की अपने ज़माने में, तमाम साहित्य और जहाँ से मैगज़ीन मिलती थी, जहाँ से लोग उनको मिलते थे, सबको सुनते थे, समझते थे। बड़ी तीव्र मेधावी बुद्धि रही है, पढ़े जमकर, सुने जमकर, और KABIR साहब को खूब पढ़े, तमाम साहित्यकारों को पढ़े, बड़े से बड़े वैज्ञानिकों से मिले। और जब वो मिलते, लिखते, पढ़ते, सुनते रहते थे तो इस कदर उनका भाव होता था कि वो बिल्कुल सब कुछ को एब्जॉर्ब कर जाते थे, सब कुछ को अपने में पी लेते थे, समा लेते थे और फिर भी कुछ नहीं कर रहे होते थे। ये उनकी सबसे बड़ी खूबी है। जो भी ध्यानी पुरुष होंगे, जो ध्यान के शिखर पर होंगे, वो कुछ भी नहीं कर रहे होते हैं। जाने अनजाने में आप भी स्थिति में होते हैं। रात सोते हैं तो कुछ कर नहीं होते हैं, रात जब सोते हैं गहरी नींद में तो आप भी कुछ नहीं करते हैं और पूरी ऊर्जा और एनर्जी के साथ सवेरे जागते हैं। रात में कहीं डीजे बज रहा हो, किसी ने कुछ बोल दिया हो, नींद ना आए तो उस बेचैनी से नींद उड़ जाती है। आपने देखा अभी ये कुछ घटना हुई थी एक साध्वी के साथ, नींद ना आने की वजह से वो दुनिया से ही विदा हो गई। तो नींद ना आना बहुत बड़ी बीमारी है, जब विचार चलते हैं और बीमारियां होती हैं। ऐसे ही एक अवस्था आपकी भी आनी चाहिए जो रात में बड़ी गहरी नींद में खुद सोए हैं बिस्तर पर, एक टांग नीचे भी लटक रहा हो या चादर गिर गई हो, पता नहीं चलता है। उस स्थिति में कितनी गहरी नींद में होते हैं, कितनी एनर्जी आप ले रहे होते हैं और कितना आनंद में आप होते हैं। यही काम आपको जानते जानते करना है, बाकी सारा काम करते रहें, सारा व्यवहार करते रहें और एक ही काम करना है कि आप अपने को जानते रहें, होश में रहें और ऐसा कुछ भी ना करते हुए भी सब कुछ करते रहें। बस इतना बोध रहे कि मेरी आत्मा मेरे भीतर है, उसके जरिए मैं कर रहा हूँ और जो करूँगा वो ईमानदारी से करूँगा, क्योंकि मेरी आत्मा की आवाज़ ईमानदारी की है। बस इसी ईमानदारी में आत्मा की आवाज़ में जीकर अपना सारा व्यवहार करते रहें तो आपको कसम खाने की ज़रूरत नहीं है कि मैं पाप नहीं करूँगा या गलत कर्म नहीं करूँगा। आपसे हमेशा अच्छा काम होगा और अच्छा काम और अच्छे कामों को लेके आएगा और भीतर आप मौन होते चले जाएंगे, शांत होते चले जाएंगे और एक दिन आप अपने आप को शिखर पर पाएंगे, ध्यान के शिखर पर, स्वयं के केंद्र में। यही आपकी अंतिम स्थिति है। यहाँ हम सबको यात्रा करना है, जागते हुए, समझते हुए, आत्मा की आवाज़ को सुनते हुए। बहुत मेहरबानी संचालक साहेब श्री देवेंद्र साहेब जी और यहाँ के आश्रम संचालक, अ, संत श्री और अपने गुरु भाई सुशांत साहेब जी, जिनका आप लोगों ने भरपूर सहयोग दिया, प्रेम दिया हर तरीके से, और पूज्य श्री साहेब जी जिन्होंने अपनी मीठी और मधुर वाणियों से ध्यान की विधियाँ सिखाते रहे, और उन गुरुदेव साहब को जिनकी वजह से हम यहाँ बैठे हैं, आप सबके पावन श्री चरण कमलों में वंदन करते हुए अपनी वाणी को यहीं पर विराम दे रहा हूँ। बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की, साहेब बंदगी साहेब।
की जय।
अभी हम लोग बहुत संक्षिप्त में और थोड़े में सारगर्भित बातें हमारे संत यतीन्द्र साहेब जी से हमने सुना। और गुरुदेव जी का व्यक्तित्व ऐसा था कि सबको बढ़ाने के लिए आगे बढ़ाते रहते, उनको साहस देते थे। पहले पहले एक लेख उन्होंने लिखा यतीन्द्र साहब ने माघ मेला का, प्रथम उन्नीस सौ पंचानवे में अर्धकुंभ लगा था। हमने कहा थोड़ा सा लिखिए, और लिख करके गुरुदेव जी को समर्पित किए तो गुरुदेव जी ने उसको और आगे बढ़ा, बहुत अच्छा बेटा लिखे, बहुत बहुत बढ़िया। और उसको गुरुदेव जी ने PARAKH प्रकाश में छपवाया। तब से इनकी लेखनी और कहने की क्षमता बढ़ गई। कोई साहस पाता है, बच्चे कोई कहे कि बेटा बहुत अच्छा चले, तो उसके साहस बढ़ जाता है। ऐसे गुरुदेव जी सबको साहस देते थे। कभी गुरुदेव जी कभी पर अविश्वास नहीं किए। जितने उनके पास शिष्य आते थे समर्पित होने के लिए, कभी गुरुदेव जी ने नहीं माना कि कभी घर लौट जाएगा, कभी नहीं। जब तक रहेगा उसको साहब ने निभाया, और अपने से लौट जाता था तो कोई, लेकिन गुरुदेव जी कभी अविश्वास नहीं करते थे। ये गुरुदेव जी की विशेषता थी जो साधना के पथ पर हम सबको संबल दे करके आगे बढ़ाया। ऐसे गुरुदेव को शत शत नमन। बहुत सी बातें हम लोग उनकी जानते हैं, कुछ नहीं भी जानते हैं, उन बातों को संत जन बताते रहते हैं। और पूज्य और साहेब जी का आने का समय हो रहा है, लेकिन उसके पूर्व हमारे इस आश्रम के संचालक, अ, संत श्री सुशांत साहेब जी हमारे बीच में हैं, जो ध्यान में कम बैठे लेकिन पूरा उनका क्रियाकलाप ध्यान था। हम सबको ध्यान करने के लिए उन्होंने समय दिया कि आप लोग ध्यान में बैठो, मैं भोजनालय देखता हूँ, मैं और व्यवस्था देखता हूँ, आप लोग ध्यान में बैठो। ये उनके सबसे बड़ा ध्यान है। उनके लिए हम लोग धन्यवाद ज्ञापित क्या कर सकते हैं, लेकिन एक दिल का भाव एक बार जोरदार तालियों से उनका स्वागत करेंगे और उनके द्वारा कुछ ध्यान शिविर संबंधी, गुरुदेव जी के निर्वाण संबंधी उन बातें सुनेंगे। साहेब बंदगी।
बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की, संत समाज की। परम पूज्य श्री साहेब जी, मुदमंगल में संत समाज, इस ध्यान शिविर में आए हुए समस्त अतिथिगण, सज्जन वृंद, माता बहनें, अभी हम सब संतों से गुरु जी की जीवन की स्मृतियाँ सुन रहे थे और ये सुंदर सुनहला अवसर पितृपाक का। मैं तो परम पूज्य श्री उबार साहेब जी के सानिध्य में रहा और उनके निकट रहा और यहाँ भी उन्होंने ध्यान की परंपरा कराई, शुरुआत किए। तो हमारे पूर्व आदि गुरु KABIR साहेब, जिनके साधना के जीवन के अविरल धारा आज हम सबके बीच बह रही और उसको बहाने वाले कितने संत गुरुजन हुए, सदगुरु हुए इस पथ के पथिक। आज भी वर्तमान जीवन में हम देखते हैं उन संत गुरुजनों को जिनके आधार छत्र छाया में हम सब सुंदर उस जीवन के निर्माण के लिए आगे बढ़ रहे हैं, जहाँ अनंत शांति और गुरु की महिमा जितनी कहा जाए कम ही है, कम ही है। गुरु की महिमा अनंत है, KABIR साहेब ने कह दिया, औरों की क्या बात कहें। जिन्होंने ये परंपरा चलाई उनके पीछे चले लोग। गुरु की महिमा अनंत है, अनंत किया उपकार, और लोचन अनंत उघारिया, अनंत दिखावनहार। अनंत की दिशा में हमें ले जाने वाले ऐसे महान सदगुरु संतों का। और ये पितर पाक, पितरी को याद करने, हमारे पितर हैं सब जो गुरुजन पार हो गए, अपनी जीवन नौका पार लगा लिए, उन पितरों का जो सद्गुण है उन्हें हम याद करें। और याद कर ही रहे हैं अपनी अपने तरीके से। याद करने का तात्पर्य है जीना। वास्तव में हम कितना जी पाते हैं, वही जीवन का तो संदेश जी के दिए, और कोशिश हमारी भी है, हम सबकी भी है। संसार के सब कामों में आदमी ध्यान देता है, करता भी है, किंतु जो असली काम है उसी का आदमी छोड़े रहता है। वो असली काम क्या है? यहाँ शुरुआत ये बीजारोपण, ये ध्यान शिविर का, गुरुदेव जी ने तो ध्यान की विधा के लिए प्रयत्न किए, ध्यान शिविर के लिए आज चल रहा। और साहेब KABIR ने तो कह दिया, सहज ध्यान रहो, सहज ध्यान रहो, गुरु के वचन समाई। वो सहजता कब आएगी? जब अभ्यास बनाएंगे। मैं उदाहरण देता हूं, कोई किसान का बेटा हो और पहली बार अगर हल पकड़े तो सीधा चलेगा क्या? चलने वाला नहीं। हमने पकड़ा है हल का मूठ और उसमें फाल लगा होता है, नास। कभी वो इधर जाता है, कभी वो उधर जाता है, कभी बैल, बैल के पैरों में पड़ जाता है। अब जब वो अभ्यास करता है, धीरे धीरे चलाते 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 इतना सुंदर क्यारी बनता है कि क्या पूछना। और उसमें बीज डालो, फिर उसमें फसल लहला उठता है। वैसे ही सदगुरु ने ये विधा बनाई ध्यान की। बिना अभ्यास के कुछ होने वाला नहीं, इसलिए ये अभ्यास कराया जाता है। और साहेब KABIR ने क्या कहा? करत करत अभ्यास के जड़मती होत और रसरी आवत सिल पर परत। तो ऐसे ही हमारे जड़ बुद्धि में भी ज्ञान के बीजों को रोपण करने वाले सदगुरु संत जन, उन सदगुरु संतों का कृपा आभार। और ये जो देन है, साहेब जी की भावना रही कि ध्यान कक्ष यही बने श्री वार साहेब जी का, और आप सब संत गुरुजनों की कृपा से यथावत ये चल रहा। और परम पूज्य श्री साहेब जी को निवेदन किया, ये अनुमत अभी भी निवेदन करता हूँ कि जब तक जीवन रहे ये ध्यान की विधा इस परंपरा में चलता रहे। और वो सुंदर पाक, कौन सा पाक? पितर पाक। सब जन बर बड़ा रोटी बने, क्योंकि वास्तव में बड़ा बड़ा होने के लिए। अब बड़ा की कहानी संत गुरुजन बताते ही, वो बड़प्पन, वो महिमा सबके जीवन में उतरे और ये विधा चलती रहे, ध्यान होता रहे, क्योंकि यही असली काम है। इसके लिए अभ्यास जरूरी है। और हमारे कलमस को धोने वाले संत गुरुजन हमारे बीच बैठे हैं, क्योंकि हमें पता नहीं होता अपने कलमस का, क्योंकि हमारी निगाहें हमेशा बाहर की ओर होती। शास्त्रों में, वेदों में कहा है कि हम अपनी ओर क्यों नहीं देख पाते, क्योंकि हमारी इंद्रियां बहिर्मुख। परांज खानी वितरित स्वयं भूत तस्मात् परांग पश्यति न अंतरात्मन कश्चित धीर प्रत्यगात्मान मैं अक्षा वृक्षुर अमृत तत्व इच्छन। कोई कोई अमरता की इच्छा से, मृत्यु से पार जाने की इच्छा से अपनी ओर कोशिश करता है। अपनी ओर इसलिए नहीं देख पाते हैं, जो हमारी पांच ज्ञान इंद्रियां है ये बाहर की ओर देखती है। स्वयंभू ने, प्रकृति ने इन इंद्रियों को फोड़ फोड़ करके बहिर्मुख बनाया। और गुरुदेव जी इसके लिए कहते थे, देख देख के मन नहीं भरा, चिक चिक के मन नहीं भरा, भोग भोग के मन नहीं भरा, सुन सुन के मन नहीं भरा, कहाँ भरता है? तो भीतर लौटने की ये विधा साहेब ने कहा, अंतर ज्योति, भीतर लौटो। तो उसके लिए अभ्यास जरूरी है। और अभ्यास जब करते हैं तो उसमें प्रगाढ़ता आती है, स्थिरता आती है, और हम अपनी दिशा में लौटते हैं, अपनी धारा में लौटते हैं, अपनी ओर लौटते हैं। इसके लिए ये प्रयत्न आप सब इस KABIR आश्रम में समय दे करके इस ज्ञान ध्यान शिविर का लाभ उठाएं। इसके लिए मैं बहुत बहुत आप सबको, जितने यहाँ पर आए हैं, सबको साधुवाद ज्ञापित करते हुए और सदगुरु संतों को स्मरण करते हुए, जितने हमारे दादा गुरु, बाबा गुरु, जितने गुरु हैं जो जिस प्रकार से गांव के लोग अपने माता पिता को याद करते हैं, उन गुरुजनों को याद करके अपनी दशा की ओर हम सब लौटे। इन्हीं शुभ भावनाओं के साथ, आभार के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। और हमारे बीच परम पूज्य श्री साहेब जी विराजमान है, उनके अमृत वचन आशीर्वचन हम सब लेंगे। बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की जय।